हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है सुनैना की रसोई में। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और झटपट वाली रेसिपी, जिसे देखते ही मुंह में पानी ज़रूर आ जाएगा। तो आज हम बनाने जा रहे हैं पूरा यूपी स्टाइल में, यानी यूपी में बहुत ही ज़्यादा इसे पसंद किया जाता है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं दाल फरा। तो एकदम नए तरीके से बनाएंगे, बढ़िया से तड़का लगा के। तो चलिए आज इस रेसिपी को बनाते हैं और खाते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने दाल ले ली है। तो मैंने यहाँ पे मूंग दाल और मसूर दाल और अरहर दाल तीनों को मिला के मैंने यहाँ पे दो कप मैंने भर के यहाँ पे दाल ले लिए हैं। तो इस दाल को देखिए यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से दो तीन पानी से अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने कुछ चीज़ें कट कर ली हैं। तो यहाँ पे दो मैंने लाल टमाटर कट कर लिए छोटे छोटे, तीन यहाँ पे मैंने मिर्ची कट कर लिए छोटे छोटे, यहाँ पे लहसुन और अदरक का पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है, हरा धनिया कट कर लिया है, एक बड़ा यहाँ पे प्याज कट कर लिया छोटा छोटा, और कड़ी पत्ते ले लिए हैं दस बारह। तो यहाँ पे देखिए गरम कुकर में मैंने तीन चम्मच भर के मैंने सरसों के तेल डाल दिए हैं। तेल गरम हो चुका है, इसमें एक चम्मच भर के जीरा डाल दिया है। जीरा को थोड़ा चटकने देंगे। इसके बाद इसमें कटा हुआ यहाँ पे हम हरी वाली मिर्च डाल देंगे। अगर आप लाल मिर्च पसंद करते हैं तो हरी के जगह पे आप लाल भी डाल सकते हैं। और ये देखिए अदरक और लहसुन का पेस्ट भी हम साथ में डाल देंगे, कड़ी पत्ते भी डाल देंगे। और इसके बाद इन सभी चीज़ों को लो फ्लेम पे हमें हल्का सा यहाँ पे कलर चेंज होने तक भून लेना है। तो सारी चीज़ें देखिए अच्छी तरह से हमारी यहाँ पे लो फ्लेम पे भून गई हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे हींग। हींग देखिए तड़के में बहुत ज़रूरी होता है, बिना हींग का तो तड़का मज़ा ही नहीं आता है। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे हींग डाल दिया है, पाचन के लिए भी अच्छा है और स्मेल भी बहुत अच्छी आएगी। अब इसमें हम कटा हुआ ये प्याज भी डाल देंगे और इसको भी हम अच्छी तरह से भूनेंगे। तो प्याज हमारी देखिए भून चुकी है, हल्का सा प्याज का जो कलर है चेंज हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ लाल टमाटर। तो इसमें आप लाल टमाटर ही डालें, इससे जो है बहुत ही इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देंगे, आधा चम्मच यहाँ पे हम हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच यहाँ पे हम मिक्स मसाला डाल देंगे, लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच, और आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छी तरह से लो फ्लेम पे, मतलब जब तक टमाटर गल नहीं जाता है तब तक हमें सारी चीज़ों को अच्छी तरह से यहाँ पे पका लेना है। तो ये देखिए टमाटर हमारा बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे गल चुका है। अब इसमें हम धुला हुआ जो दाल है इसको हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए सारा दाल हमने धो के पहले ही रख लिया था, तो दाल को हमें इसमें डाल देना है।
तो पूरा दाल हमने देखिए तड़के में डाल दिया है और इसको दो मिनट के लिए अच्छी तरह से चला के हमें मसाले के साथ इसको भी हमें पकाना है। इसके बाद इसमें हम अभी पानी डाल देंगे। तो घर में आपके जितने फैमिली मेंबर हों उस हिसाब से आप पानी डाल दें। तो यहाँ पे मैं देखिए दो लीटर इसमें पानी डाल रही हूँ और इसके बाद इसको हम ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। तो अभी यहाँ पे देखिए मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है और इसका भी हमें डो तैयार करना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें डो को तैयार करना है। तो नॉर्मली हम जैसे चपाती के लिए और पूड़ी के लिए हम डो तैयार करते हैं, वैसे ही हमें यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और डो को तैयार कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा डो तैयार हो गया है। तो अच्छी तरह से मसल के मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। इसके बाद अब इसको हमें रख देना है और थोड़ा सा हम साथ में इसके आटा भी रख देंगे। अब यहाँ पे देखिए हाथ में आटा लगा लेना है और इस तरह से एक लोई कट कर लेना है बड़ा सा, और इसमें से हम छोटे-छोटे इस तरह से बॉल जैसे ये देखिए लोइयाँ कट कर लेंगे पेड़े के साइज की। और उसके बाद देखिए हथेलियों में इस तरह से रख के पेड़ा जैसे हमें इसे बना लेना है। फिर से आटा लगा लेना है इस तरह से और देखिए उंगलियों से हमें इस लोई को इस तरह से आराम आराम से बड़ा करना है। हल्का प्रेस देते हुए हमें इस पूड़ी को बड़ा कर लेना है। और उसके बाद अभी जैसे ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा यानी पूड़ी के बराबर हो जाएगा, ये देखिए बीच में से इस तरह से हमें इसको फोल्ड कर देना है। तो देखिए इसके चार मुंह बन गए। अब थोड़ा सा प्लेट में हम आट-, आटे को इस तरह से छिड़क लेंगे ताकि ये प्लेट में बिल्कुल भी चिपके नहीं। उसके बाद फिर से हम दूसरी लोई ले लेंगे और इसको भी देखिए इस तरह से हथेलियों में हम पेड़े जैसा कर लेंगे और आटा लगा के उंगलियों से हम इसे प्रेस करते हुए आराम आराम से पूड़ी के बराबर इसको हम कर देंगे। और उसके बाद फिर से बीच में से इसे फोल्ड कर देना है। फिर से हमें एक और लोई ले लेना है और इस तरह से हथेलियों में रखते हुए इसको गोल कर लेना है पेड़े के बराबर और आटा लगा के उंगलियों से प्रेस देते हुए पूड़ी के बराबर हमें इसे बड़ा कर लेना है और बीच में से इस तरह से देखिए फोल्ड कर लेना है। और ये देखिए ये भी हमारा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से हम यहाँ पे इस फरे को तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पे ढेर सारा हमने आटा का फारा बना के तैयार कर लिया है और यहाँ पे देखिए दाल में अभी अच्छी तरह से उबाल आ गई है। अब एक एक करते हुए हम सारे फारे को दाल में आराम आराम से डाल देंगे।
तो यहाँ पे देखिए दाल में मैंने एक एक करके सारे फरे मैंने डाल दिए हैं। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखते हुए हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे अभी इसको हम ढक के पाँच मिनट पका लेंगे। तो अभी पाँच मिनट हमारे देखिए पूरे हो चुके हैं और प्लेट हटा के हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये भी लगभग हमारा हो ही चुका है और इसी में हमने थोड़े और बना लिए हैं, उसको भी हम डाल देंगे। तो एक एक करके सारे फरे डाल देंगे और कम से कम 10 मिनट तक हम प्लेट से इसको ढक के और अच्छी तरह से पकाएँगे, यानी कि 10 मिनट में ये अच्छी तरह से पक के तैयार हो जाएगा। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा ये दाल फरा बनके तैयार है। बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है, बहुत ही टेस्टी बना है। अब इसके ऊपर से देखिए हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। तो है ना बहुत ही मज़ेदार रेसिपी, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। बहुत ही झटपट वाली है, तुरंत बन जाती है और बच्चे भी बहुत इसको पसंद से खाते हैं, बड़े भी खाते हैं। तो ये देखिए हमारी आज की ये रेसिपी बनके तैयार है। तो गर्मा गर्म हम इसको सर्व कर लेंगे और इसको गर्मा गर्म ही खाएंगे, क्योंकि ये रेसिपी जब गर्म होती है तभी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ठंडा होने के बाद इस रेसिपी का जो टेस्ट है थोड़ा कम हो जाता है। तो यूपी स्टाइल की ये रेसिपी आज मैंने आप सभी के साथ शेयर करी है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो यदि आपको ये रेसिपी पसंद हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड साथ में चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। तो thank you मेरा वीडियो देखने के लिए, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.